Hello students, I am Naveen. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class tenth chapter surface area and volume से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि सीबीएसई ने 2014 में पूछा था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सामने में दिया है, a five metre wide cloth is use to make conical tent of base diameter 14 centimetre and height 24 metre. Find the cost of cloth at the rate of rupees 25 per metre. देखिए सबसे पहले हम सम को समझते हैं। तो सम में हमें यहाँ दिया है कि एक फाइव मीटर वाइड क्लोथ है, उसका यूज़ कॉनिकल टेंट को बनाने में कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं एक रफली फिगर बनाता हूँ कि ये मान लो कि क्लोथ है और इसकी जो विड्थ है वो है फाइव मीटर। क्लोथ से हम कॉनिकल टेंट बना रहे हैं जिसकी हाइट जो है वो ट्वेंटी फोर मीटर है और इसका डायमीटर फोर्टीन है, तो रेडियस हो जाएगी यहाँ पर सेवन मीटर की। तो ये चीज़ें हमें यहाँ मालूम है। अब यहाँ पर हमें पूछा है कि कॉस्ट ऑफ क्लोथ क्या होगी अगर एक मीटर क्लोथ जो है वो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का आता है। तो देखिए इस कंडीशन में इस कपड़े का जो भी एरिया होगा वो curved surface area of conical tent के बराबर होगा, ठीक है, क्योंकि इसी कपड़े से हम इस टेंट को बना रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर इसका एरिया इस कॉनिकल टेंट के कर्व्ड surface area के इक्वल होगा। तो अब हम इसी का यूज़ करेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि मुझे यहाँ पर डायमीटर मालूम है कि डायमीटर ऑफ टेंट ये है फोर्टीन मीटर। तो हम रेडियस निकाल लेते हैं यहाँ पर कि रेडियस ऑफ टेंट ये हो जाएगी डायमीटर अपॉन टू, यानी कि फोर्टीन अपॉन टू, यानी कि सेवन मीटर। उसके बाद हमें और क्या क्या चीज़ मालूम है, हाइट मालूम है हमें टेंट की। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि हाइट ऑफ टेंट ये दी हुई है मुझे ट्वेंटी फोर मीटर। उसके अलावा स्लैंट हाइट, अगर हम यहाँ पर देखिए हमें कर्व surface area निकालना है तो स्लैंट हाइट चाहिए, तो स्लैंट हाइट को एल बोलते हैं। तो एल निकालने के लिए हम यूज़ करते हैं रूट में H square plus R square. अब देखिए यहाँ पर एच भी मालूम है मुझे और आर भी मालूम है, ठीक है, तो उसका मैं यूज़ कर लेता हूँ एल निकालने के लिए, एल यानी कि स्लैंट हाइट। अब यहाँ पर एच स्क्वायर है तो एच स्क्वायर मीन्स हाइट का स्क्वायर, हाइट कितनी है यहाँ पर ट्वेंटी फोर, इसका स्क्वायर प्लस रेडियस अगर हम देखें वो है सेवन, यानी कि सेवन का स्क्वायर, तो यहाँ पर ट्वेंटी फोर का स्क्वायर हो जाता है यहाँ पर फाइव सेवेंटी सिक्स प्लस यहाँ पर हो जाता है फोर्टी नाइन। दोनों को यहाँ ऐड कर देते हैं तो हमारे पास यहाँ आ जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव और सिक्स ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट होता है ट्वेंटी फाइव। तो it means यहाँ पर हमारी स्लैंट हाइट एल जो है वो आ जाती है ट्वेंटी फाइव मीटर। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो क्लोथ का एरिया है वो कर्व surface area जो है कॉनिकल टेंट उसके बराबर होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि एरिया ऑफ क्लोथ यहाँ बराबर होगा Curved surface area of conical tent. Area of cloth होगा एल इंटू बी क्योंकि वो रेक्टेंगुलर में, और curved surface area of conical tent होगा पाई आर एल। तो यहाँ पर लेंथ जो है वो मुझे मालूम ही नहीं है, तो मैं ब्रेथ मुझे मालूम है जो कि है फाइव मीटर की। उसके अलावा मुझे पाई की वैल्यू यहाँ रखनी है तो रखूँगा मैं twenty two upon seven multiply R की वैल्यू सेवन है, एल की वैल्यू अभी आई है जो कि है ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर सेवन से सेवन ये कट हो जाता है। उसके बाद एल इज इक्वल टू यहाँ पर twenty two multiply twenty five और ये जो फाइव है ये अपॉन में आ जाएगा, और ये फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो गया, और ट्वेंटी टू इंटू फाइव करेंगे तो आ जाता है वन वन ज़ीरो। तो वन वन ज़ीरो मीटर जो है वो कपड़े की लेंथ आ गई है। अब देखिए जैसा कि हमें मालूम है कि cost of one metre cloth, ये हमें क्वेश्चन में गिवन है कि एक मीटर क्लोथ जो है वो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का है, तो cost of one one zero metre cloth, तो एक सौ दस मीटर क्लोथ कितने का होगा, तो हम ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ वन वन ज़ीरो से। तो ट्वेंटी फाइव को जब वन वन ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर rupees two seven five zero. It means हमें एक सौ दस मीटर कपड़ा खरीदने के लिए यहाँ पर सत्ताईस सौ पचास रुपये खर्च करने पड़ेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको इस सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम क्लास टेंथ के लिए पहले से अपलोड है, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।